हेलो बच्चों, हम आज इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने वाले हैं। इसमें क्या है कि हमारा एक ब्लॉक है जिसका जो मास है वह फोर के जी का है और जो इसका जो गति घर्षण गुणांक है वह हमारा जीरो पॉइंट टू है और जो इसके सामने की तरफ जो फोर्स लग रहा है वह टेन न्यूटन का है। तो हमको इसमें बताना है कि जो इसका फ्रिक्शन होगा यानी कि जो गतिक घर्षण होगा वह पीछे की ओर कितना होगा और इसमें बताना है जो ब्लॉक है उसमें त्वरण कितना होगा। तो कि जो फोर्स है वो सामने की तरफ लगाया जा रहा है इस तरह से, पूरा क्षैतिज फोर्स है, ठीक है, और ये टेन न्यूटन का है। तो ये जो वस्तु है वो आगे की तरफ मूव करेगी, तो घर्षण बल जो होगा वह जिधर वस्तु मूव करती है उसके विपरीत डायरेक्शन में यानी कि उसके अपोजिट डायरेक्शन में लगेगा। तो ये हमको इसका गतिज घर्षण गुणांक एफ के निकालना है और इसमें जो त्वरण है वो हमको निकालना है, यानी कि एक्सेलरेशन इसका, इस जो ब्लॉक है उसका निकालना है। तो सबसे पहले हम इसका free body diagram बनाने की कोशिश करते हैं। और जो, जो, जो इसमें दिया है, जो इसका मास है वो फोर के जी का है, तो इसका जो ग्रेविटी होगा वो हमेशा जो हमारा अर्थ होता है उसके सेंटर की तरफ लगता है। तो इसका जो ग्रेविटी होगा एम जी वह सीधे हमारा नीचे की तरफ होगा। तो एम हमारा कितना है फोर के जी, तो यहाँ पे फोर जी लिख सकते हैं। ये हमारा जो ओ, आपका जो इसके नीचे की तरफ जो बल लगने वाला है वो कितना हो जाएगा फोर जी का। और ये जो सरफेस पे रखा गया है तो सरफेस इस पे एक प्रतिक्रिया बल लगाएगा जिसको नॉर्मल रिएक्शन फोर्स बोलते हैं, और ये सरफेस के हमेशा परपेंडिकुलर होता है। तो इस सरफेस के परपेंडिकुलर नॉर्मल रिएक्शन हमारा आ जाएगा आर। और जो ये हमारा ब्लॉक है ना तो ऊपर जा रहा है ना तो नीचे, इसका मतलब जो आर है वह फोर जी को बैलेंस किया हुआ है। तो यहाँ से हम ये चीज़ लिख सकते हैं, जो हमारा नॉर्मल रिएक्शन आर है वह हमारा फोर जी के बराबर होगा। तो ये जो फोर्सेज हैं वो वाई एक्सिस पे, आप इसको कह सकते हैं वाई एक्सिस पे लग रही हैं, और जो ये वाला फोर्स है वो हमारा एक्स एक्सिस पे आगे की तरफ लग रहा है, तो जिसके कारण ये ब्लॉक है आगे की तरफ मूव कर रहा है। इसका मतलब जो पीछे की तरफ जो हमारा फ्रिक्शन बल लग रहा होगा वह इससे कम रहा होगा। तो अगर ये ब्लॉक आगे की तरफ ए त्वरण से गति कर रहा है तो पीछे की तरफ जो लगने वाला हमारा गति के घर्षण बल है जिसको हम एफ के से डिनोट करते हैं वह हमारा इस फोर्स से कम रहा होगा, तभी ये वस्तु आगे की तरफ हमारी मूव कर रही होगी। तो अगर इसमें हम F equal to M into A का यानी न्यूटन के सेकंड लॉ का प्रयोग करके इसको लिखना चाहें तो क्या लिखेंगे, तो इसको हम लिख सकते हैं यहाँ पे, ज़रा ध्यान दीजिएगा। ये बल हमारा ज़्यादा है आगे की तरफ क्योंकि वस्तु आगे की तरफ मूव कर रही है, तो टेन न्यूटन ज़्यादा है और पीछे की तरफ हमारा कितना है एफ के, तो एफ के इसको कुछ कैंसिल कर देगा इसमें से, जो आगे की तरफ हमारा लग रहा है टेन न्यूटन का और पीछे की तरफ हमारा कितना लग रहा है एफ के, तो जो नेट बल होगा वो आगे की तरफ है तो ten minus F K equal to होगा कितना एम इंटू ए के, यानी मास इंटू ए, ठीक है। ये F equal to M into A का कॉन्सेप्ट है इसमें। यहाँ पे टेन एफ के कितना होगा अभी हम निकाले नहीं है क्योंकि ये भी हमसे पूछा गया है, इसको भी हम निकालेंगे, equal to M into A. M कितना है हमारा फोर के जी, अभी रख देंगे एम इंटू ए, ठीक है, या फिर ऐसे लिख सकते हैं फोर इंटू ए, या फिर ऐसे लिख सकते हैं ten minus F K equal to four A. तो इसको मान लेते हैं हम इक्वेशन नंबर टू, और ये जो हमारा निकल के आया है ये वाला, इसको मान लेते हैं इक्वेशन नंबर वन। तो सबसे पहले हम frictionalforce निकालते हैं। तो इसके लिए हमको एक फार्मूला हमको मालूम है, जो एफ के होता है वो हमारा होता है म्यू इंटू आर, या फिर यहाँ पे हम म्यू के भी लिख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा एफ के कितना हो जाएगा, तो आर की अगर हम वैल्यू देखें यहाँ पे तो फोर जी है, और म्यू के की वैल्यू अगर हम देखें तो यहाँ पे हमारा कितना है, म्यू के दिया हुआ है हमारा यहाँ पे म्यू के जीरो पॉइंट टू है, तो यहाँ पे हम म्यू के की जगह जीरो पॉइंट टू रख दें, और जो हमारा आर है उस आर के जगह हम फोर जी रख सकते हैं, और जी के जगह हम रख सकते हैं टेन, ठीक है। नाइन पॉइंट एट होता है लेकिन इसको थोड़ा टेन भी रख सकते हैं क्वेश्चन में, ताकि क्वेश्चन थोड़ा सॉल्व करने में आसानी हो जाए। अब इसका हम मल्टीप्लाई करेंगे तो zero point eight multiply by ten, यानी कि जो हमारा घर्षण बल हो जाएगा पीछे की तरफ वो हमारा आ जाएगा एट न्यूटन का। अब देखें जो नेट फोर्स है हमारा पीछे की तरफ एट और आगे की तरफ कितना है टेन, तो पूरा मिला के जो नेट फोर्स होगा वो आगे की तरफ दो न्यूटन का होगा, ठीक है। जो नेट फोर्स होगा वो कितने का होगा, दो न्यूटन का आगे की तरफ। अब ये जो वस्तु है वो दो न्यूटन के फोर्स के कारण आगे की तरफ मूव कर रही होगी, ठीक है। पीछे की तरफ एट है और आगे की तरफ टेन है, तो एट तो टेन में से कैंसिल हो जाएगा, बचेगा two newton, two two newton के फोर्स से ये आगे की तरफ मूव कर रही होगी। तो अगर हम इसका त्वरण निकालना चाहते हैं तो फार्मूला यूज करते हैं F equal to M into A का। ये चीज़ हम यहाँ से भी देख सकते हैं, यहाँ से भी कर सकते हैं एफ के की वैल्यू रख के, ठीक है। तो बात वही है, चाहे ऐसे करें चाहे ऐसे। तो F equal to M into A का प्रयोग करते हैं। जो नेट फोर्स होगा यहाँ पे वह हमारा एट टेन माइनस एट यानी कि टू न्यूटन का होगा। मास ऑफ जो ब्लॉक है वो हमारा फोर के जी का है। अब यहाँ से हम ए इजीली फाइंड आउट कर सकते हैं। ए इक्वल टू हो जाएगा हमारा टू बाई फोर यानी कि वन बाई टू, इसे हम कर सकते हैं zero point five metre per second square. अगर वीडियो आपको अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।